नमस्कार, राम राम, कैसे हो आप सब लोग? बढ़िया, आनंद में, कुशल मंगल, बढ़िया तैयारी कर रहे हो। तो एक सवाल जो मुझसे दो लोगों ने पूछा, और दो लोग ऐसे जिनमें जो है वो एज का डिफरेंस भी, उसके साथ साथ जो है वो तैयारी का डिफरेंस भी, और दो लोग ऐसे, एक एकदम नया एस्पायरेंट जो अभी जो है वो ग्रेजुएशन कर रहा है, उसने पूछा कि सर जब वैकेंसी आपकी इधर जो है वो मेंस का टाइम चल रहा है, इधर सरकार ने बजट में इतनी जो है वो भर्तियों की घोषणा की है, तो 2024-25 आरएस की तैयारी एकदम बेसिक से कैसे की जाए, जीरो से कैसे स्टार्ट की जाए, क्या एक तरीका हो जिसको हम एक साल की एक पूरी रूपरेखा बना के तैयारी करें तो अच्छा काम चल जाए और बढ़िया मेहनत हो जाए और प्री और मेंस की संयुक्त तैयारी हो जाए। और एक आदमी ने पूछा, मैं नाम तो क्या बताऊं, लेकिन मेरा अजीज़ दोस्त है जो कि अभी जो है वो एक्साइज में इंस्पेक्टर लग रखा है, एसएससी के थ्रू, एसएससी के अंदर सबसे बढ़िया पोस्ट के अंदर लग रखा है, टॉप किया हुआ वहाँ पे। उस बंदे ने मेरे से वापस पूछा, और जो खुद नौकरी लग रखा है, जिसने इस बार भी तैयारी की थी, उसने कहा कि यार कपिल वापस बता कि जीरो से कैसे स्टार्ट करें, जीरो से कैसे स्टार्ट करें। वैसे तो जीरो कुछ नहीं होता क्योंकि हमने पढ़ा ही है, हम पहली दूसरी क्लास में पढ़े थे, पाँचवीं सातवीं में पढ़े थे, दसवीं बारहवीं में पढ़े थे, बिना पढ़े थोड़ी आते हैं। तो जीरो से कभी तैयारी स्टार्ट नहीं होती, बेसिक से भी तैयारी हम बचपन से पढ़ रहे हैं, वही तैयारी आगे कंटिन्यू रहती है। आरएस की तैयारी तो ऐसे है जो स्कूलिंग में जो पढ़ा था, दो नंबर का क्या होता है, पाँच नंबर में कैसे लिखें, दस नंबर में कैसे लिखें, अपने प्रश्न आते थे ना पहले, अति लघुत्तरात्मक प्रश्न क्या होते हैं, लघुत्तरात्मक प्रश्न क्या होते हैं, वृद्धात्मक प्रश्न क्या होते हैं, संजय पासों को पढ़ा करते थे ना, अति महत्वपूर्ण प्रश्न क्या होते हैं। तो जब वही क्वेश्चन आपके आते हैं, हिंदी में एक्टिव पैसिव आपका जो है वो हिंदी के अंदर ट्रांसलेशन हम लोगों ने पढ़ा, अंग्रेजी में एक्टिव पैसिव हो गए आपके यहाँ, डायरेक्ट इनडायरेक्ट हो गए, synonym antonym one word idiom phrases हम लोगों ने पढ़ी हैं, टेंस पढ़े हम लोगों ने। तो आपके जीरो से तैयारी मैं नहीं बोल सकता, लेकिन दो लोगों के ये प्रश्न, एक एकदम नया विद्यार्थी जो कॉलेज में है इस टाइम, ठीक है, या अभी ट्वेल्थ पास करके निकलेगा और उसको जो है वो तैयारी करनी है आगे तीन साल के अंदर, एक ऐसा विद्यार्थी जो 2024-25 को टारगेट कर रहा है, साल डेढ़ साल की तैयारी वो करना चाह रहे हैं, जिसने पहले भी पेपर दिए हुए हैं, तो दोनों को ही बेसिक से पढ़ना है। तो मैं आपको आज ये बताऊंगा कि हम शुरू से अगर तैयारी करें आरएस की तो हमें किन पहलुओं पे ध्यान देना चाहिए, हमें कौन से सब्जेक्ट पैरेलल स्टार्ट करना चाहिए। ऐसा नहीं कि प्री हो जाए तो मेंस में समस्या आ जाए, ऐसा नहीं कि मेंस का इतना पढ़ लें प्री होए नहीं तो फिर मेंस का पढ़ा हुआ है क्या काम का। कुछ ऐसा पढ़ा जाए, कुछ ऐसे कॉमन तरीके से पढ़ा जाए, एक जो है वो जॉइंट अप्रोच अपन लोगों की हो, एक स्मार्ट अप्रोच अपन लोगों की हो कि हम जो है प्री और मेंस दोनों के सब्जेक्ट साथ लेके चलते रहें और उसके साथ साथ जब आपकी अगली वैकेंसी आए तब तक आप जो है वो मेंस के सब्जेक्ट से भी जो है वो बढ़िया तरीके से परिचित हो जाए। ऐसे नहीं हो क्योंकि अगर हम हमारे ज़माने में जब हमने पहली बार पेपर दिया था तो मेरा प्री बहुत अच्छा गया था।
लेकिन जाने के बाद में किसी ने कहा मेंस का कुछ पढ़ा है, मैं कहा यार मेंस का तो कुछ ही नहीं पढ़ा। तो ये गलत बात है भाई। फर्स्ट अटेम्प्ट जब मैंने दिया था, जब आपकी जो 534 रैंक थी, सेकंड अटेम्प्ट मैंने दिया था तो 129 रैंक थी, तो उस समय भी प्री में मेरे खूब नंबर थे, लेकिन गलती ये थी कि प्री के टाइम मेंस का नहीं पढ़ा था, और मेंस का नहीं पढ़ा था तो फिर सरकार इतना ही टाइम देती है, 3 महीने 5 महीने, कभी पोस्टपोन्ड हो जाता है तो 6 महीने मिल जाते होंगे। लेकिन अब आरपीएससी जो है वो आप याद रख लेना कि अब समय नहीं देगी, क्योंकि अब वार्षिक कैलेंडर जारी होगा, वार्षिक कैलेंडर में पहले से सब कुछ होगा, तो अब टाइम कहाँ से मिलेगा? आपके प्री और मेंस का 4 महीने मिलेंगे। जब प्री और मेंस के 4 महीने मिलेंगे तो आपको ये तो ध्यान रखना पड़ेगा ना कि अभी से हम मेंस के सब्जेक्टों की तैयारी करके चलें, अभी से हम आंसर राइटिंग पे ध्यान दें, अभी से हम लोग प्री वाली चीज़ों पे भी ध्यान दें, तब जाके काम चलेगा ना, क्योंकि अब तो वार्षिक कैलेंडर भी आएगा, तो वार्षिक कैलेंडर आएगा, समय प्री और मेंस के बीच में ज़्यादा नहीं मिलेगा। अभी आपके एक साल की रूपरेखा, एक साल की ड्राफ्टिंग ऐसी होनी चाहिए, एक साल की अप्रोच ऐसी होनी चाहिए, चाहे आप नए विद्यार्थी हैं जो फाउंडेशन की तैयारी कर रहे हैं, जो कॉलेज में लास्ट ईयर के अंदर हैं आपके, या जो पुराने विद्यार्थी जो चारों तरफ से निवृत्त हो चुके हैं कि अब बस आरएस पे लगना है, बेसिक से पढ़ना है, एक नौकरी मिल गई, या ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने आरएस को फोकस कर रखा है, तो उन स्टूडेंट्स को मैं ये कह रहा हूं कि आपकी अप्रोच ऐसी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि अब आप उन 4 महीनों में वहां जाके आप ये नहीं कर सकते कि जो है वो वहां जाके उन 4 महीनों में आंसर राइटिंग सीख लेंगे, नहीं, अब पॉसिबल नहीं है। 3 से 4 महीने मिलेंगे, रिवीजन के लिए इतना टाइम नहीं मिलेगा, क्योंकि वार्षिक कैलेंडर जारी होगा तो उसमें आपको ये चीज़ तो समझनी पड़ेगी कि प्री और मेंस की डेट पहले से आएगी, तो फिर तो कोई लोचा ही नहीं है, अब तो आगे पोस्टपोन होने का भी चांस नहीं है। और आरपीएससी एकदम इसके अंदर सख्त है कि अब तो जो है वो टाइम पे ही करवाएंगे, आगे जो भी भर्ती होगी। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज, जब आप लोग तैयारी कर रहे हो तो एक ट्रेंड देख रहे होंगे कि प्री की जो कट ऑफ है आपके आरएस प्री की जो कट ऑफ जो है आपके आरएस प्री की, वो कंटिन्यूसली बढ़ रही है। आरएस प्री की जो है वो कट ऑफ जो है वो कंटिन्यूसली आपकी जो प्री की जो है वो कट ऑफ बढ़ रही है, ये आप सब लोगों को पता है। और आरएस मेंस की जो कट ऑफ जो है आपके यहाँ मुख्य परीक्षा की कट ऑफ जो है वो दोस्तों धीरे धीरे कम होती जा रही है। तो इसका क्या कारण? इन दोनों पे देख के ही अपनी रणनीति बनाना। जो भी विद्यार्थी नए विद्यार्थी देख रहे हैं उनको बता देता हूँ, एक प्रारंभिक परीक्षा होती है, एक मुख्य परीक्षा होती है, एक साक्षात्कार होते हैं। प्रारंभिक परीक्षा के जो नंबर जो हैं वो आपके ऐड नहीं होते हैं, इनको क्वालिफाई करना होता है आपको प्रारंभिक परीक्षा। मुख्य परीक्षा में आपके 200-200 नंबर के 4 पेपर होते हैं, 800 नंबर का, और जो है वो 100 नंबर का आपका जो है वो लास्ट में इंटरव्यू होता है। अब मुद्दे की बात यह है, मुद्दे की बात यह है कि आपको ये ट्रेंड समझना पड़ेगा कि आरएस प्री और मेंस और इंटरव्यू की जब आप तैयारी कर रहे हैं तो इन दोनों की तैयारी आप इस तरीके से नहीं कर सकते कि जो है वो आप अलग-अलग तैयारी करें। केवल अगर आप प्री की तैयारी करेंगे तो मेंस के सब्जेक्ट परेशान करेंगे, मेंस के सब्जेक्ट परेशान करेंगे, मेंस में लगे रहेंगे केवल तो क्या पता प्री से रह जाओ आप। तो ये अब ये क्या तरीका है कि प्री की कट ऑफ तो बढ़ रही है कंटिन्यूसली और मेंस की कट ऑफ धीरे धीरे कम जा रही है। आप प्री की कट ऑफ देखो, अगर आप लोगों को याद आ रहा हो तो प्री की कट ऑफ अड़सठ से स्टार्ट हुई थी, अड़सठ से अठहत्तर भी गई, अठहत्तर से चौरासी भी गई थी और कितनी पहुंच गई, अड़सठ से बढ़ी हुई कट ऑफ जो है वो आपके कहाँ तक है, लगभग सौ तक पहुंच गई। मेंस की कट ऑफ जो तीन सौ अस्सी भी गई थी, जो तीन सौ अस्सी से घटती हुई कट ऑफ जो है वो दोस्तों आपके तीन सौ चौदह, तीन सौ दस तक पहुंच गई। तो ये क्या चक्कर है? तो ये किसी ने पूछा तो मैं नए विद्यार्थियों को बता देता हूँ कि जब हम प्री की तैयारी करते हैं तो हम खूब रटते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो मेंस की तैयारी नहीं कर रहे लेकिन प्री देते हैं। और आज आपका डिजिटल एजुकेशन जिसमें घर बैठे आपको ऑफलाइन से बेहतर शिक्षा मिल रही है, समय जाया करने की जरूरत नहीं, टॉपिक जो पढ़ना है वो यूट्यूब पे सर्च किया और बढ़िया से पढ़ा, खुद नोट्स बनाए, आज आत्मनिर्भर हो गया स्टूडेंट। और स्टूडेंट आत्मनिर्भर हो गया ना तो इसकी मजे की बात यह है कि स्टूडेंट जो ग्रेड की तैयारी कर रहा है, स्टूडेंट जो पटवार वीडियो की तैयारी कर रहा है, स्टूडेंट जो जूनियर अकाउंटेंट की तैयारी कर रहा है, पीएसआई की तैयारी कर रहा है, उसका फैक्ट वाला पोर्शन बहुत अच्छा है। और वो आदमी जो उन एग्जामों की तैयारी कर रहा है वो हर सब्जेक्ट को उतनी वैल्यू दे रहा है, तो उतनी वैल्यू दे रहा है तो वो हिंदी इंग्लिश पे भी आपका जो है वो मैथ रीजनिंग पे भी जो है वो प्रॉपर फोकस कर रहा है, मैथ रीजनिंग पे भी प्रॉपर फोकस कर रहा है। तो जो स्टूडेंट जो आरएस का मेन रूप से अभ्यर्थी नहीं है लेकिन वो ग्रेड का है, मान लो कि वो शिक्षक भर्तियों का अभ्यर्थी है, वो पटवारी का अभ्यर्थी है, वीडियो का अभ्यर्थी है, एलडीसी का अभ्यर्थी है, वहां पे हर में नंबर लाने होते हैं, वहां सिलेक्शन की बात है या क्वालिफाइंग की बात है। तो जो अभ्यर्थी आरएस का नहीं है लेकिन उसने राजस्थान जीके बहुत अच्छा पढ़ रखा है, उसने मैथ रीजनिंग बहुत अच्छी पढ़ रखी है, साइंस बहुत अच्छी पढ़ रखी है, और आजकल जो है वो इको सर्वे करंट हम यूट्यूब पे आपको बहुत अच्छे से कवर करवा देते हैं। तो वो जो है वो प्री के अंदर जो है वो टक्कर दे रहा है उन विद्यार्थियों को जो केवल आरएस के विद्यार्थी है, जो केवल आरएस पे फोकस करते हैं। और वो केवल आरएस पे फोकस करते हुए जो है वो क्या सोचते हैं कि ये तो क्वालिफाइंग है, यहाँ तो नंबर बस पास ही तो होना है, सौ नंबर ही तो लाने हैं, ठीक है, जनरली पहले टारगेट होता था नब्बे नंबर ही लाने हैं। तो यहाँ पे ये थोड़े धीमे रहते हैं, ये थोड़े फास्ट रहते हैं, क्योंकि ये बैक टू बैक प्रैक्टिस चल रही है इनकी। रणजी ट्रॉफी खेल लिया, आईपीएल खेल लिया, जाके और मैच खेल लिया, अब जाके वर्ल्ड कप में भी अच्छा खेल लेंगे, अब जाके जो है वो वर्ल्ड कप में भी अच्छा खेल लेंगे भाई, ठीक है। लेकिन इनको तो सीधा ही जो है वो वर्ल्ड कप खेलना है। तो यहां ये समस्या आ रही है कि जो सामान्य अभ्यर्थी, जो चाहे ग्रेड का हो, चाहे आपका पटवारी हो का हो, चाहे एलडीसी का हो, चाहे वीडियो का हो, चाहे पीएसआई का स्टूडेंट हो, चाहे कॉमर्स वाले हो, जो भी स्टूडेंट है जो एग्जाम में तैयारी कर रहा है, क्योंकि सिलेबस सब में इंडिया जी के, राजस्थान जी के, मैथ रीजनिंग साइंस यही होता है और हिंदी इंग्लिश।
ये आप लोगों को समझना पड़ेगा। अब ये लोग जो है वो प्री की तैयारी इनकी नहीं होती है तो भी प्री क्लियर करते हैं ना। फिर मैं बहुत सारे लोगों के ऐसे मैसेज देखता हूं कि सर प्री में तो 115 नंबर है, मेंस की तैयारी कराएं या को नहीं करा। इसका मतलब क्या हुआ, इसकी मेंस की तैयारी है ही नहीं, इसकी मेंस की तैयारी है ही नहीं। लेकिन जिसकी मेंस की तैयारी थी आरएस वाले की, उसको तो हरा दिया ना इसने प्री में। तो हारना नहीं है किसी से, इसकी तैयारी नहीं है लेकिन इसने प्री क्लियर कर लिया। जिसकी तैयारी थी मेंस की वो प्री में फेल हो गया क्योंकि उसने प्री पे ही ध्यान नहीं दिया था। तो प्री पे प्रॉपर ध्यान देना पड़ेगा, मेंस पे प्रॉपर ध्यान देना पड़ेगा और एक ऐसी आपको स्मार्ट अप्रोच डेवलप करनी पड़ेगी जिससे आप लोग अगर एक साल फॉलो करो तो अच्छी तैयारी हो सकती है। लेकिन फिर कह रहा हूँ आरएस बनना क्यों है, इसका जवाब आपके पास होना है ना। ऐसे नौकरियां और भी बहुत है, प्राइवेट फील्ड में भी आदमी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और आप जिन नौकरियों में उनका पे ग्रेड हो सकता है फर्स्ट ग्रेड का, आपका असिस्टेंट प्रोफेसर का और अच्छा मिले आपको, ठीक है। तो आपको आरएस क्यों बनना है, ये सवाल पहले आप खुद से पूछें। हाँ, ये सवाल मैंने भी पूछा, खुद से भी पूछा हुआ है मैंने ये सवाल जब हम तैयारी करते थे। हर आदमी की जो है वो मोटिवेशन सेल्फ ही होती है। बाहर से देख के हम दो चार दिन के लिए मोटिवेट हो सकते हैं कि देखो कपिल सर पढ़ा हुआ है, आरएस है, जना जो मैं मोटिवेट हो गया, ब्यूं पातो को ब्यूं मजो को नहीं हुआ। आस पास में जो सिलेक्शन हुआ उससे भी मोटिवेट होगे तो पंद्रह बीस दिन मोटिवेट रह सकते हो, पंद्रह दिन रह सकते हो, बीस दिन रह सकते हो, एक महीने रह सकते हो। परिवार में किसी का हो गया तो मोटिवेशन हो सकता है, किसी आरएस से आप मिल लिए कभी तो मोटिवेशन हो सकता है। ये सारे मोटिवेशन है ना, ये क्षणिक मोटिवेशन है, अल्पकालीन शॉर्ट टर्म का मोटिवेशन है। आपको आरएस क्यों बनना है, आप आरएस ही क्यों बनना चाहते हैं, आप आरएस की तैयारी क्यों करना चाहते हैं? क्योंकि आरएस की तैयारी के अंदर तैयारी कम और वर्तमान में माहौल ज्यादा है, तैयारी कम और वर्तमान में माहौल ज्यादा, और माहौल मंत्री ज्यादा घूम रहे हैं आज के टाइम में, जो हर टाइम आरएस की तैयारी करा, आरएस की तैयारी, मतलब आरएस की तैयारी करना भी एक सिंबल बन चुका है, स्टेटस बन चुका है आज के दिन आरएस की तैयारी करना। तो अगर आप स्टेटस के लिए तैयारी कर रहे हैं, अगर आरएस की तैयारी करना एक सिंबल है या घर वालों ने कह दिया तो कर लिया, तो ये सारे ना मतलब सामान्य चीजें हैं। अगर जब तक आपके पास कोई कारण नहीं है, सेल्फ मोटिवेशन नहीं है कि मुझे आरएस क्यों बनना है, हाँ आपका वो सेल्फ मोटिवेशन आप में ही होगा, हर आदमी का अलग होता है सेल्फ मोटिवेशन। अपने घर वालों के सपने पूरे करने के लिए हो या जीवन में खुद को जस्टिफाई करने के लिए हो, समाज के लिए कुछ करने के लिए हो, जो भी आपका सेल्फ मोटिवेशन है वो केवल आपका है। वो चाहे आपके माँ बाप के सपने हो, चाहे आप अपने आप को खुद को जस्टिफाई करना चाहते हो, या आपने जो है वो प्रण ले रखा है कि अब तो जो होगा वो देखा जाएगा, आरएस तो बढ़ेंगे, वो आपका सेल्फ मोटिवेशन ही आपको आरएस बनाएगा। क्योंकि नौकरियां तो और बहुत है, आरएस केवल और केवल जो है वो जिंदगी के अंदर पैसों से क्लास चेंज नहीं होती है।
हमेशा याद रख लेना, पैसे तो लोग खूब कमा लेते हैं, पीछे से जनता कह भी देती है कि ओ हो अबार कमाए ताज़ा ताज़ा, नई नई अमीरी है जी। अगर आप अधिकारी बनते हो ना तो पैसे नहीं भी हैं तो भी आपका वर्ग चेंज होता है। और वर्ग से यहाँ मुद्दा ये नहीं कि वर्ग चेंज हो या नहीं हो, माँ बाप को जो सम्मान मिलता है ना आपके माँ बाप को, वो और कहीं किसी चीज़ में नहीं है जितने आपको जो है वो अधिकारी बनने में। और क्या जा रहा है हमारे पास इन्वेस्टमेंट के लिए, क्या है आपकी एजुकेशन। एजुकेशन से तकड़ा इन्वेस्टमेंट है क्या कुछ? आप खुद देखो, सोचो एक बार, जो सामान्य वर्ग से जो लोग आते हैं, जो आपके जो ग्रामीण परिवेश के लड़के हैं, लड़कियां हैं, जो शहरी परिवेश के जो लोग हैं, मध्यम वर्ग के हैं, निम्न वर्ग के लोग हैं, वो खुद सोचो अपने पास क्या है। अपन कोई भी इतना बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट करके कोई धंधा कर सकते हैं क्या? अपने पास कोई मतलब विरासत में बहुत कुछ पड़ा है क्या? नहीं है ना। तो हमारे पास क्या इन्वेस्टमेंट के लिए एजुकेशन है, समय है और थोड़े बहुत संसाधन है। और अगर हम अपनी एजुकेशन पे ध्यान दें, हम हमारा समय लगाएं और थोड़े बहुत अगर संसाधन लगाएं और उससे अगर आप अधिकारी बन जाओ तो इससे तकड़ा कुछ भी नहीं है। लेकिन आपकी मोटिवेशन सेल्फ होनी चाहिए। आपको अपने सपनों को पूरा करना है, अपने घर वालों के सपनों को पूरा करना है, आपने जो मेहनत की है उसे जस्टिफाई करना है, तो बस बढ़िया। ये को नहीं कि कोई भी आदमी बढ़तो बढ़तो नहीं, ओ बन गयो तो मैं ही बनू ना, भी चीजों मजो को नहीं। आप उससे अगर सीख लेना चाहो, किसी से ईर्ष्या मत करो, प्रतिस्पर्धा भी खुद से होती है आदमी, आदमी की, ठीक है ना। तो उससे सीख लेना चाहो तो उसकी, उसकी जर्नी से सीख लो कि उसने कितनी अच्छी मेहनत की होगी आरएस के लिए, वो कितने घंटे पढ़ा होगा, उन चीज़ों पे ध्यान दे के आरएस का स्टार्ट करो। तो ये आपकी जो सेल्फ मोटिवेशन है ना, वो पहले सबसे पहले ना एक पेज पे लिख लो और उसकी फोटो ले लो और उसे जो है मतलब उस फोटो को रखो ऐसी जगह कि हर दिन जो है वो एक बार देखो। सेल्फ मोटिवेशन जरूरी है क्योंकि जर्नी लंबी है, इसमें साल लगते हैं, डेढ़ साल लगते हैं, दो साल लगते हैं, तीन साल भी लग जाते हैं। प्री होता है, बाद में मेंस होता है और उसके बाद में जो है वो आपका जो है वो क्या होता है, इंटरव्यू होता है। लेकिन मैं फिर एक चीज़ कह रहा हूँ, ये जो है ना काम तो मतलब दूर दो जो आपको दूर से लगता होगा कि बहुत ही टफ है, नहीं। हम जैसे सामान्य लोग जिनके सत्तर अस्सी परसेंट आए हुए हों, साठ परसेंट आए हुए हों, जिनकी ग्रेजुएशन बहुत अच्छी नहीं है, जिनका पारिवारिक बैकग्राउंड अच्छा नहीं है, हाँ बहुत ज़्यादा फैमिली से इकोनॉमिकली साउंड नहीं है, वो लोग भी कर सकते हैं। किया है हम लोगों ने भी करके दिखाया है, आप लोग भी कर सकते हो। लेकिन एक ही चीज़ है, और वो एक चीज़ क्या है कि केवल माहौल में तैयारी नहीं होनी चाहिए, वास्तविकता में तैयारी होनी चाहिए। केवल ऐसे नहीं कि आरएस बन रहे हैं, वास्तविकता में आठ नौ घंटे पढ़ रहे हैं। केवल ऐसे नहीं कि जो पढ़ाया जा रहा है वो पढ़ लिया, वास्तविकता में सिलेबस के अनुसार पढ़ना है और टिक लगाने की ये सब्जेक्ट हो गया, ये सब्जेक्ट हो गया, ये सब्जेक्ट हो गया, और बिना किसी, बिना किसी जो है वो टेंशन के पढ़ना बहुत जरूरी है भाई। एक बिना किसी टेंशन के, हाँ पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, टेंशन नहीं होनी चाहिए। तुम अपनी तरफ से बेस्ट दे रहे हो ना अपना।
तो फिर क्या टेंशन है? तुम बस टेस्ट दो, बढ़िया सिलेबस कवर करो, क्लास देखो, रेगुलरिटी रखो, सारी चीज़ों पे ध्यान दो, लेकिन मजे मजे में पढ़ो। ऐसे नहीं कि अरे यार पढ़ना पड़ रहा है तो पढ़ रहे हैं, नहीं, तब तो तुम्हारे मन में जो काम है ना वो कर लो, भले पढ़ो तब जब पढ़ने में मजा आने लग जाए कि आज आठ घंटे पढ़ा मजा आया, आज साढ़े आठ घंटे पढ़ा मजा आया। मतलब जब आदमी नई नई गाड़ी सीखता है ना, तो गाड़ी सीखता है तो चला के कितना मजा आता है, वो धीरे धीरे उसकी स्पीड बढ़ाता है तो भी मजा आता है। फिर उसे बताया जाता है कि ज़्यादा स्पीड भी जो है वो हानिकारक है, अस्सी तक ही लेके जानी है गाड़ी, पर मज़ा आता है ना। तुम लोग जब क्रिकेट खेलते हो तो जब बैटिंग आती है तो मज़ा आता है ना, आता है ना मज़ा। तो उसी तरीके से आपको पढ़ाई में आनंद आना चाहिए, इंटरेस्ट होना चाहिए आपका, रुचि होनी चाहिए और टारगेट होने चाहिए कि आज ये टॉपिक पढ़ा, ये कवर किया, आज मैं सारे सब्जेक्ट पर सारी चीज़ों पे कब बातें करूंगा। लेकिन सबसे पहले बेसिक चीज़ मेरी ये थी कि आप <clears throat> इस चीज़ पे ध्यान दें कि हमें एक जॉइंट स्ट्रेटेजी पे काम करना पड़ेगा, हमें प्री और मेंस दोनों के साथ चलना पड़ेगा। एक आपकी मोटिवेशन, सेल्फ मोटिवेशन होनी चाहिए, आपको एक साल की पूरी ड्राफ्टिंग करनी पड़ेगी। मैं आपको सारे सब्जेक्ट बताऊंगा, मैं आपको जो है वो सारी बुक्स भी जो है वो धीरे धीरे बताऊंगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बट हाँ, एक कारण वो जो है वो, और दूसरी चीज, ढिंडोरा नहीं पीटना। सिलेक्शन बता देगा, जो शोर होगा वो आपके सिलेक्शन से होगा। उस दिन अपने आप जो है वो ढिंडोरे पीटने से क्या मतलब, उस दिन तो ढोल बजेंगे, डीजे बजेंगे, लेकिन ढिंडोरा नहीं पीटना। हम कभी कभी क्या गए हैं, काम कम करते हैं और उसका जो है ना बखान ज्यादा करते हैं। आरएस की तैयारी करा, आरएस की तैयारी करा, आरएस की तैयारी करो, शांति करो, बढ़िया तरीके से तैयारी करो। बीच में और भी एग्जाम आवा, सारा दो, पटवार दो, वीडियो दो, शिक्षक भर्तियां आ रही है, सारे दो, मना थोड़ी है। पेपर दोगे तो पता चलेगा ना कि लेवल क्या है अपना, किस तरीके की अपनी तैयारी चल रही है। तो पेपर सारे दो, बिना मतलब ढिंडोरा मत पीटो, बढ़िया निरंतरता से पढ़ो, घर वालों से बात करते रहो, लाइब्रेरी ज्वाइन कर लो भी पास में है तो, ऑनलाइन पढ़ो चाहे ऑफलाइन पढ़ो, समय जाया मत करो, समय जाया मत करो। और आज से टारगेट देखो, भर्तियां आने के बाद सब पढ़ते हैं यार, भर्ती आने के बाद तो सभी पढ़ते हैं। आदमी जो शांति काल में पढ़ता है ना, बिना भर्ती के पढ़ता है ना, वही तो सिलेक्शन लेके जाता है। तो अब हम लोग बात करेंगे सिलेबस के बारे में और सारी चीज़ों के बारे में। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बात करता हूं, हम उन चीज़ों के बारे में बात करते हैं जो प्रारंभिक परीक्षा के अंदर आपके पास हैं। और जो प्रारंभिक परीक्षा के अंदर आपके पास जो है प्री के अंदर आपकी जो चीज़ें हैं उनके बारे में हम लोग बात करते हैं। प्री में दोस्तों आपके जो है हिस्ट्री का पोर्शन पूरा का पूरा है, आपके पॉलिटी का पोर्शन पूरा का पूरा है, ज्योग्राफी का पोर्शन पूरा का पूरा है और इको का पोर्शन आपका पूरा का पूरा है। और इसके अंदर हिस्ट्री आपकी राजस्थान हिस्ट्री भी हो गई और जो है वो इंडिया हिस्ट्री भी हो गई, राजस्थान पॉलिटी भी हो गई, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी हो गया, राजस्थान ज्योग्राफी भी हो गई, इंडियन ज्योग्राफी भी हो गई, राजस्थान इको भी हो गया और इंडियन इको भी हो गया। और इसके साथ साथ दोस्तों आपका साइंस, इसके साथ साथ जो है वो आपका साइंस। इन पांच पोर्शन के बारे में अगर हम लोग बात करें, ये पांच के पांच पोर्शन आपके मेंस में भी हैं।
ये पांचों पोर्शन आपके मेंस में भी है। ये पांचों पोर्शन आपके क्या है, मेंस में भी है। मतलब हिस्ट्री आपकी मेंस में भी है, आपकी पॉलिटी मेंस में भी है, और आपकी ज्योग्राफी मेंस में भी है, आपके इको जो है वो मेंस में भी है, और आपकी साइंस जो है वो मेंस में भी है, साइंस जो है वो मेंस में भी है। ये इतनी चीज़ तो पहले से जो अब मेंस में जाके ये first paper, second paper, third paper, fourth paper में जो डिवाइड हो जाती है, मैं वो बाद में बताऊंगा आपको। बट पहली चीज ये, तो अब केवल कोई आदमी जब प्री में हम जो सबसे बड़ी गलती करके जाते हैं, वो गलती क्या करते हैं कि ये चीजें जो प्री में है ये मेंस में भी है। तो जनरली हमारा फोकस ये रहता है कि ये दोनों चीजें कॉमन है, ये मेंस में भी काम आएगी, तो इन पे ध्यान रखा जाता है ज्यादा। लेकिन ये ऐसे सब्जेक्ट हैं जो प्रेडिक्टेबल थोड़े कम हैं, सिलेबस थोड़ा ज्यादा है, तो आप केवल इनके भरोसे, केवल इनके भरोसे आप प्री के ऊपर जो है वो मतलब इतने निश्चितता से नहीं बैठ सकते। पढ़ना है ये, ये पढ़ेंगे क्योंकि ये मेंस में काम आएंगे, तो इनको प्री प्लस मेंस के जॉइंट अप्रोच से पढ़ना है। ऐसा नहीं कि हिस्ट्री पहले प्री के अनुसार फिर मेंस के अनुसार, नहीं, एकदम जॉइंट अप्रोच से कि भाई कारण क्या है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के, ठीक है, असफलता के कारण क्या रहे उनके बारे में अपन ने पूरा पढ़ा। पॉलिटी में संसदीय शासन व्यवस्था है तो उसको अपन ने अच्छे से पढ़ा। ज्योग्राफी के बारे में अपन ने बहुत अच्छे से पढ़ा, फिजिकल ज्योग्राफी हो चाहे इंडिया ज्योग्राफी हो चाहे राजस्थान ज्योग्राफी हो चाहे वर्ल्ड ज्योग्राफी हो, ये अपन ने, ये आपके पांच बेसिक सब्जेक्ट है। ये आपके क्या है, पांच बेसिक सब्जेक्ट हैं आपके, जिसमें साइंस और टेक्नोलॉजी दोनों इंक्लूड है। इन सब्जेक्टों के अंदर आप लोगों की अप्रोच होनी चाहिए कि सर्वप्रथम ये पांच सब्जेक्ट आप लोग जो है कवर करें। लेकिन अब अगर आप मेंस की तरफ बढ़ना चाहते हैं, क्योंकि मेंस में अब आगे आपके पास जो है मतलब दो चीज और निकल के आएगी, और दो चीज में आपके छह छोटे सब्जेक्ट आएंगे, और जो छह छोटे सब्जेक्ट जो होंगे आपके, उसमें आपका एक व्यवहार होगा, व्यवहार के साथ एक विधि होगा, बीस बीस नंबर के आते हैं, विधि के साथ एक योगा होगा, खेल एवं योगा होगा, एक समाजशास्त्र, छोटे छोटे होते हैं, ज्यादा लोड नहीं है। लोड तब है इनका जब आप इनको पहले पढ़े नहीं। एक इसके साथ साथ दोस्तों आपका लेखांकन होगा, उसके साथ साथ दोस्तों आपका जो प्रबंधन होगा। इनका लोड तभी होता है जब आपने पहले देखा नहीं। तो ये आपके मेंस में जो है वो छह छोटे सब्जेक्ट एक्स्ट्रा होते हैं, ये आपको जो लिखने होते हैं, पढ़ने होते हैं। उसके बाद में मेंस में आपके पास जो है वो हिंदी जो है वो आपकी अलग से होती है, इंग्लिश अलग से होती है, एक लोक प्रशासन आपके पास अलग से होता है, और एक नीति शास्त्र आपके पास अलग से होता है। एक आपके पास है नीति शास्त्र अलग से होता है। ये भी कोई बहुत बड़े सब्जेक्ट नहीं है, लैंग्वेज आप पढ़ ही रहे हैं, ठीक है, लेकिन हिंदी, इंग्लिश, लोक प्रशासन और नीति शास्त्र ये आपके पास अलग से होते हैं, ये आपके पास है अलग से होते हैं, ये केवल मेंस में होते हैं।
अब सबसे पहले अगर आप इनकी तरफ जाना चाहते हो तो आपकी अप्रोच क्या होनी चाहिए। आप ये सब्जेक्ट जो है वो आप पढ़ रहे हैं, इनको आप जो है वो कॉम्बो में पढ़ो, प्री और मेंस दोनों के अनुसार। अब टारगेट करो कि 12 महीने में हमें कवर करना है प्री और मेंस दोनों का सिलेबस। तो सबसे पहले आप जो है वो प्री की सुनिश्चितता के लिए, प्री उन्हीं आदमियों का बहुत अच्छे से कवर होता है जो करंट अफेयर अच्छा पढ़ लेते हैं। तो एक तो महीने में 2-4 वीडियो जो करंट अफेयर के मेरे आए वो देख लो। उसके अलावा यहाँ बात बैठती है आपके मैथ और रीजनिंग की, और मैथ और रीजनिंग जो है ना, मैथ और रीजनिंग इनके लगभग 23 से 24 प्रश्न आते हैं, लगभग 23 से 24 प्रश्न आते हैं। और सबसे बड़ा भ्रम यह है कि बिना मैथ रीजनिंग के जो है वो प्री निकाल लेंगे, बहुत बड़ा भ्रम। क्योंकि जिस तरीके से कट ऑफ 100 पहुंच गई है ना, 110 भी पहुंच जाएगी, 115 भी पहुंच जाएगी, 20 भी पहुंच जाएगी। अब हम क्या कहते हैं कि ये मैथ रीजनिंग है, मेंस में कहीं काम नहीं आ रही, क्योंकि यहाँ पे काम नहीं आ रही, छोटे बड़े सब्जेक्ट में नहीं है, हिंदी इंग्लिश लोक प्रशासन नीति शास्त्र में नहीं है। तो जब ये काम नहीं आ रही तो आर्ट वाले स्टूडेंट इससे बचते हैं, और बचते बचते एग्जाम के पास जाके सांस जो है ना फूलने लग जाती है कि अरे यार ये तो गलत काम कर दिया। यही मतलब जो है वो रणनीति में समस्या रही कि हमने मैथ रीजनिंग की तरफ नहीं देखा, और हमने मैथ रीजनिंग की तरफ नहीं देखा तो आप जो है 150 में से आपके जो है वो देख के देखो आप अच्छे से कि आपके यहाँ 24-25 प्रश्न जो है वो आप जो है वो दाव पे लगा के जा रहे हैं, और ये बहुत बड़ी मूर्खता है। अब आज से अगर आप लगे तो यार मैथ रीजनिंग आरएस की बहुत खतरनाक नहीं है, रीजनिंग हर आदमी कर लेता है, मैथ में औसत है, तो आपका प्रतिशत है, चक्रवृद्धि ब्याज, साधारण ब्याज, गति, दर्पण, ये तो चीजें है थारी कोई बहुत मतलब माध्य बहुलक माध्यमिक पढ़ है अपना दसवीं, आप दसवीं पास है, यहाँ कहीं करो यार होते डरो। तो अब अगर आपको प्री को अगर जो है वो सुनिश्चित करना है तो मैथ रीजनिंग को ऐसे ही करोगे 24 में से जो है वो 15-20 नंबर, 15-20 क्वेश्चन तो पक्के सही करें, प्री सुनिश्चित है। एक समस्या प्री के अंदर सबसे बड़ी, एक साइंस पे ध्यान नहीं देते। इन चारों को पढ़ने में आता है मजा, आता ना। साइंस को पढ़ने में आर्ट वालों को मजा नहीं आता, और साइंस को पढ़ने में कॉमर्स वालों को मजा नहीं आता, और साइंस को पढ़ने में साइंस वालों को भी मजा नहीं आता। सबसे बड़ी समस्या ये है। हम लोग साइंस वाले हैं ना, वो भी कहते हैं सर कुछ ही पढ़ा लो भले, पब्लिक एड एथिक्स कुछ ही पढ़वा लो भले, साइंस से थोड़ी दूरी करवाओ। नहीं क्या चक्कर है भाई। तो साइंस को अगर आप तैयार कर लोगे तो मेंस में तो काम आएगी, लेकिन प्री में आपको गारंटी, ये बीमा है, ये इंश्योरेंस है भाई साहब, ये इंश्योरेंस है कि अगर आप प्री क्लियर करना चाहते हो, ये तो सभी करते हैं और ये करके ही मेंस में काम भी आएगा ये, लेकिन आप सबसे पहले टारगेट करके साइंस मैथ रीजनिंग को कवर कर लो, जायज बात है। ये कर लिया तो प्री सुनिश्चित हुआ आपका।
अब आप एक बारह महीने की रूपरेखा बनाओ। ये जो सब्जेक्ट व्यवहार, विधि, योगा, समाजशास्त्र, लेखांकन, प्रबंधन वाले जो सब्जेक्ट हैं, ये कितने कितने घंटे के हैं? 20-20 घंटे के हैं। ये आपके 20-20 घंटे के जो है वो आपके है, एक प्रबंधन 40 घंटे का है। मतलब अगर आप क्लास ले दो दो तीन तीन घंटे की तो 10-10 दिन के सब्जेक्ट हैं। तो एक साल के अंदर हमें टारगेट करना है कि हर मंथ जो है, हर मंथ जो है, प्रत्येक मंथ, अब स्टार्ट कर दो, इस महीने से ही करवाएंगे आपको, प्रत्येक माह जो है वो एक छोटा सब्जेक्ट कवर करना। क्या 20 घंटे नहीं निकाल दे? रटो मत, याद मत करो, समझ लो बस, मेंस वाले टाइम रट लेंगे, सब कुछ कर लेंगे, पर पहले इनसे परिचित हो जाओ। परिचित होना जरूरी है, परिचित होना इसलिए जरूरी है। हाँ, ये सब्जेक्ट जनरली मैं ही कवर करवाता हूँ आपका, आपकी पॉलिटी और इको मैं कवर करवाता हूँ, और उसके साथ साथ आपका व्यवहार हो गया, योगा हो गया, समाजशास्त्र हो गया, लेखांकन और प्रबंधन, लॉ को छोड़कर ये पांचों सब्जेक्ट मैं ही कवर करवाता हूँ और मैं याद करवा दूंगा, टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं। आपके जो ये, ये सौ नंबर का पोर्शन और ये जो पॉलिटी और इको जो आपकी जो लगभग 140 नंबर का पोर्शन, 130-40 का, 230 नंबर का पोर्शन मैं ही कवर करवाता हूँ 800 में से। और प्री वाले टाइम में भी मेरे बाद में इको, करंट और बहुत सारी चीज़ें हो जाती है और अच्छी फैकल्टी आपको और कवर करवाएगी। इक्कीस तारीख से आपका बैच स्टार्ट हो रहा है फाउंडेशन का, फाउंडेशन का बैच स्टार्ट हो रहा है और छः घंटे लाइव, मतलब प्योर लाइव, लाइव ही पढ़ेंगे, रिकॉर्डेड आपको उपलब्ध रहेंगी, आपकी इच्छा हो तो पढ़ लेना, लेकिन लाइव पढ़ने का मजा अपने आप में है। अब अगर ये रणनीति आप फॉलो करो, क्या रणनीति आप फॉलो करो कि सर जो है वो ये सब्जेक्ट तो मुझे पढ़ने हैं, ये तो हर महीने का एक सब्जेक्ट मैं लगाऊं, पूरा करता जाऊं, मैथ रीजनिंग साइंस को मैं अच्छी कर लूं, हर महीने एक छोटा सब्जेक्ट, यार 20 घंटे का मतलब क्या होता है, संडे संडे भी पढ़ो ना आप तो भी भाई दो दो घंटे की 10 क्लास लेने में कितना जोर आता है, ये आपको तैयार हो गया। हिंदी इंग्लिश में आपकी क्लासें चल रही हैं, बढ़िया पढ़ो। सबसे ज्यादा डर होता है इंग्लिश का, अपना राजस्थान में भूत को सो डर लगा अंग्रेजी। अब अंग्रेजी का डर खत्म करने के लिए शुरू से पढ़ो, लास्ट में अंग्रेजी हाथ पैर बुला दे भाई, लास्ट में अंग्रेजी कह रहा तो आप भी टाइम ही को नहीं, अब कहीं आदमी बाद में करे को नहीं। तो इंग्लिश अगर अच्छे से कवर करनी है तो अभी से इंग्लिश में लगो। अब लोक प्रशासन बहुत बड़ा सब्जेक्ट नहीं है, 50 घंटों का सब्जेक्ट है, एथिक्स 50 घंटों का सब्जेक्ट है। जब ये पूरे हो जाए ना, उसके बाद में ध्यान रखना कि दो ही सब्जेक्ट ऐसे हो रहे हैं जो मेंस में जाके अलग से देखना है, और वो है public aid ethics. Hindi English तो शुरू से पढ़ते आ रहे हैं, तो हिंदी में जो पोर्शन है आपका ग्रामर वाला पोर्शन है, पर्यायवाची कोई पढ़ा ही थोड़ी था ने, उपसर्ग प्रत्यय आपके, विलोम शब्द, ये आपके वन वर्ड हो गए, लोकोक्ति मुहावरे हो गए, ये तो पढ़ना धीरे धीरे स्टार्ट कर दो, नहीं पढ़ा है तो भी फिर बाद में कंपोजिशन हम कवर करवा देंगे। ये सारी चीज अगर आप फॉलो करो तब जाके एक आपकी अच्छी अप्रोच हो। बेसिक पांच सब्जेक्ट कवर करने हैं, प्री को सिक्योर करने के लिए साइंस और मैथ रीजनिंग कवर करनी है। साइंस और मैथ रीजनिंग अच्छी हो गई उस दिन से हर महीने का मेंस का एक छोटा सब्जेक्ट कवर करना है, और उसके बाद में आपके जो है वो जब दो छह छोटे सब्जेक्ट हो जाएं तो फिर आपके ये सब्जेक्ट भी कवर करना है। अब बताओ मेरे को, अगर ये कर लो तो फिर टेंशन, अगर अप्रोच तुम लोगों की हो जाए ना तो आदमी टेंशन फ्री ही हो जाए। और इसीलिए तुम लोगों के लिए जो है ये पूरा सिलेबस मैं अपलोड करवा रहा हूँ, सारी चीज़ों पे हम लोगों ने डिस्कशन किया। फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो रहा है, इतना शानदार पढ़ाएंगे, बेस्ट टीम आपको पढ़ाएगी, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपको बस क्लासें लेनी है, रिवीजन करना है, ई कंटेंट पूरा मिलेगा आपको। जो है वो बुक्स आप एनसीईआरटी की तो लाओ तो लाओ साथ में, लेकिन हम भी आपको बेस्ट कंटेंट उपलब्ध करवाएंगे। एनसीईआरटी बेस्ट अध्ययन होगा, छः घंटे क्लास रहेगी, हिंदी अंग्रेजी की क्लासेस हम आपके लिए अलग से चालू रखेंगे। एक साल में पहले सिलेबस पूरा कवर करेंगे और उसके बाद में दोस्तों आपके टेस्ट भी चालू करवा देंगे। और बढ़िया दो साल की वैलिडिटी के साथ में 2024-25 की वैकेंसी को टारगेट करें। और ये ऐसे नहीं लिखा है कि अब ऑफलाइन में जो है वो ऑफलाइन से भी बेहतर ऑनलाइन में शिक्षा, ये ऐसे नहीं लिखा है। ये इसलिए लिखा है कि दोस्तों आप याद रखना कि आपका समय जाया नहीं होगा। जाएं, पीजी में रहें, फिर क्लास का वेट करें, जाके सीट रोके, तो आठ बजे की क्लास के लिए छः बजे से समय खराब करें ना। अगर छः बजे की क्लास है, पंद्रह मिनट पहले उठें, बढ़िया चाय घर पे बनवाएं मम्मी को बोल के, और फिर क्लास लेनी स्टार्ट करें। बस बहुत बढ़िया काम, समय जाया नहीं होगा और आपको बढ़िया टीचर घर बैठे उपलब्ध करवा रहे हैं, तो टेंशन लेने की जरूरत कहाँ है। तो 21 फरवरी से आपका बैच स्टार्ट हो रहा है। आपके परिवार में भी कोई भी आरएस की तैयारी बेसिक से करना चाहता है, उनके लिए एक विशेष फाउंडेशन बढ़िया आपके 15-20 फैकल्टी बहुत अच्छे तरीके से आपको कवर करवाएगी और आप जो है बढ़िया ऑनलाइन पढ़े, घर बैठे पढ़े, एकदम अफोर्डेबल, एकदम जो है वो मतलब ये मान लो ऑफलाइन से तो 10% फीस में एकदम कम से कम नॉमिनल में, ये मान लो दिन का जो है वो थर की लगे ही गुण। हाँ, मोबाइल को रिचार्ज है ना भी भी सस्तो हुआ मामलो। तो बढ़िया तरीके से पढ़ो, अच्छे तरीके से पढ़ो, घर बैठे पढ़ो, सारी चीजें बता दी, पर एक चीज लिखना, और वो लिखना क्या है, आपको ये लिखना है कि कारण क्या है आरएस बनने का, उस कारण को है ना जो है ना याद रखो, आरएस बनना क्यों है, है ना, और बिना टेंशन हुए पढ़ना है, ठीक है। तो धन्यवाद, जय हिंद, राम राम।